Good morning all of you, मैं त्रिपाठी मिश्रा सर की क्लास में। जैसा कि आपको पता है, आपका वाइवा होने वाला है सेकंड सेमेस्टर का, B.Ed सेकंड सेमेस्टर का वाइवा होने वाला है इक्कीस से। तो आज हम उसी के बारे में बात करेंगे। इसमें हम देखेंगे कि कैसे कैसे क्वेश्चन आप लोग के आते हैं और कैसे प्रैक्टिकल संबंधित आपके क्वेश्चन बनते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। EDUBEd 108 जो कि आपका प्रैक्टिकल वर्क है, ए, बी, सी और डी, यानी 108A, 108B, 108C और 108D, ये चारों आपके प्रैक्टिकल वर्क है। इससे संबंधित आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं। साथ साथ आपको मैं बता दूं कि थर्ड सेमेस्टर का आपका प्लेलिस्ट बना हुआ है, आपको I card में दिख जाएगा, वो भी आपका एंड स्क्रीन पे भी दिखाई देगा, तो आप लोग देख सकते हैं और थर्ड सेमेस्टर की भी तैयारी साथ साथ में करते रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं वाइवा को। वाइवा में आपके कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं यहाँ पे आपको बता दूं। सबसे पहले आपका आता है 108A, जो कि आपका reading reflection on the test है, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं पाठ पर अध्ययन एवं चिंतन। इसमें आपने दो चीज़ें लिखी हैं, एक तो NEP 2020 और दूसरा है आपका नाथ पंथ। NEP 2020 के बारे में आपको पता होना चाहिए, साथ साथ नाथ पंथ में क्या क्या लिखा है ये भी आपको पता होना चाहिए, यानी आपको आपकी फाइल के बारे में पूरा डिटेल में पता होना चाहिए। पहले हम देख लेते हैं NEP 2020। आपको पता है NEP 2020 आपका 29 जुलाई 2020 में आया था। किसके अध्यक्षता में आया था? के कस्तूरी रंगन के। उन्होंने फॉर्मेट दिया five plus three plus three plus four, यानी कि तिरपन चौंतीस से याद रखेंगे तो आपको याद रहेगा five plus three plus three plus four. इसमें आपको एक चीज़ और याद रखनी है कि इसका थीम क्या है, NEP 2020 का थीम क्या है, तो ये आपका एजुकेशन फॉर ऑल है। अगर हम इसमें जीडीपी की बात करें तो सिक्स परसेंट की बात की गई है, जिसमें हमारा 2.82% ही खर्च होता है पढ़ाई के लिए, यानी कि शिक्षा के लिए। अगर हम स्कूली शिक्षा की बात करें तो जीईआर यानी कि ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो आपका 2030 तक 100% होना चाहिए, हो जाना चाहिए, और जबकि उस शिक्षा को आपको जीईआर यानी ग्रॉस रेशियो एनरोलमेंट रेशियो आपका 50% होना चाहिए। ये 2030 तक हमारा टारगेट है। NEP 2020 में आप कुछ चीज़ें ऐसी है जो आपको याद रखनी है, क्योंकि इससे संबंधित आपके क्वेश्चन बन जाते हैं। जैसे आपको पता होना चाहिए कि आपका इसमें कितने स्टेजेस हैं, तो आपको पता होना चाहिए चार स्टेजेस में डिवाइडेड है NEP 2020। पहला है आपका फाइव इयर्स का, जिसमें आपका तीन साल का प्लेवे है और दो साल का फर्स्ट और सेकंड क्लास है, जिसे हम फाउंडेशन स्टेज कहते हैं। इसमें कोई एग्जाम नहीं होगा। ये इसका मीडियम जो है मातृभाषा या स्थानीय या क्षेत्रीय भाषा होगा। पाँच साल का है, तीन साल आपका प्लेवे और दो साल आपका एक और सेकंड यानी फर्स्ट और सेकंड क्लास होगी, जिसमें आपका कोई क्लास नहीं हुआ। इसको क्या बोलते हैं? Foundation stage. दूसरा स्टेज आपका आता है प्रिपरेटरी स्टेज। इसमें एग्जाम कहा गया है जो कि आपका तीन साल का है, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ क्लास होगी। इसमें ईयर्स भी पूछ सकता है कितने साल के बच्चे इसमें इन्वॉल्व होंगे, यानी कि आठ से ग्यारह साल के बच्चे थ्री, फोर, फाइव क्लास करेंगे, जो कि आपका प्रिपरेटरी स्टेज में आ जाएगा।
जबकि आपका फाउंडेशन स्टेज में तीन से आठ साल के बच्चे आएंगे। फिर आपका तीसरा स्टेज है सिक्स सेवन एट क्लास, जो कि आपका ग्यारह से चौदह साल के बच्चों के लिए है और इस स्टेज को हम कहते हैं मिडल एज, मिडिल स्टेज। इसमें आपका वोकेशनल कोर्स की बात की गई है, यानी सिक्स स्टैंडर्ड से वोकेशनल एजुकेशन की बात की गई है। कई बार पूछ लेता है कि कौन से कौन सी क्लास से आपका व्यावसायिक कोर्स स्टार्ट है, तो आपको पता होना चाहिए सिक्स स्टैंडर्ड से। उसके बाद से चौथा स्टेज आपका है सेकेंडरी स्टेज, जिसमें आपका nine tenth eleven twelfth classes आएगी। तो ये चीज़ों चारों चीज़ें आपको याद रखनी है। सबसे पहले NEP 2020 कब आया? उनतीस जुलाई 2020 में आया। इसका फॉर्मेट क्या है? Five plus three plus three plus four. उसके बाद से आपका जीडीपी कितना परसेंट की बात करता है? छः परसेंट की बात कर रहा है। इसमें खर्च कितना हो खर्च कितना हो पा रहा है? सिर्फ two point eight two percent ही हो पा रहा है। अगर हम स्कूली शिक्षा की बात करें तो जी ई आर यानी ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो आपका कितना बढ़ना चाहिए? हंड्रेड परसेंट दो हज़ार तीस तक टारगेट है, जबकि हमारा उच्च शिक्षा में पचास प्रतिशत जी ई आर यानी ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो है। एजुकेशन एजुकेशन फॉर ऑल इसका थीम है, ये भी याद रखना है, कई बार पूछ लेता थीम क्या था, तो ये भी आपको पता होना चाहिए एजुकेशन फॉर ऑल। इसके बाद से इसमें चार स्टेजेस है, foundation stage, preparatory stage, middle stage और लास्ट है आपका सेकेंडरी स्टेज। फाउंडेशन स्टेज पाँच साल का, प्रिपरेटरी स्टेज तीन साल का, मिडिल स्टेज तीन साल का और सेकेंडरी स्टेज आपका चार साल का। पाँच तीन तीन चार, five plus three plus three plus four, ठीक है। पाँच साल में आपका तीन साल प्ले प्लेवे और दो साल आपका वन टू सेकेंड क्लास है। फिर आपका थर्ड फोर्थ फिफ्थ क्लास आपका एट आठ से ग्यारह साल के बच्चों के लिए, छः सात आठ क्लास आपका ग्यारह चौदह साल के बच्चों के लिए और नाइन टेन इलेवन ट्वेल्थ आपका सेकेंडरी स्टेज में आ जाता है। इसमें एक चीज़ और पूछ सकते हैं कि ये कितने साल बाद आई, तो आपको बताना है चौंतीस साल बाद ये आई और ये कौन सी एनईपी है? थर्ड एनईपी है, यानी कि थर्ड नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है। फर्स्ट नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आपकी 1968 में आई थी, जो कि आपका इंदिरा गांधी के समय में आया था। उसके बाद से सेकेंड एजुकेशन पॉलिसी जो आई थी आपकी 1986 में आई थी, जो कि आपका राजीव गांधी के समय में आई थी और इसका संशोधन आपका 1992 में हुआ था, जो कि आपका पीओए है यानी प्लान ऑफ एक्शन है, वो आपका पीवी नरसिम्हा राव के द्वारा आई थी, उसके समय में, उनके समय में आई थी। और हमारा जो आपका है के कस्तूरीरंगन की अध्यक्षता में हमारा NEP 2020 आया था, तो ये भी याद रखना है। पहले हमारा था एमएचआरडी, अब हमारा हो गया मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन यानी एमओई हो गया है, तो इसको भी कभी पूछ लेता है, ये भी ध्यान में रखेंगे। इसके बाद से ये तो हमारा स्कूली शिक्षा हो गया। उसके बाद से हम ग्रेजुएशन की बात करें तो आपको पता है फोर इयर्स इंटीग्रेटेड एजुकेशन आपकी दी जा रही है बीएड जो कि है। इसमें आपका एक साल का अगर ग्रेजुएशन की बात करें तो एक साल अगर पढ़ता है तो बच्चे को सर्टिफिकेट मिलता है, दो साल करता है तो डिप्लोमा मिलता है, तीन साल करता है तो डिग्री मिलती है और चार साल करता है तो वो रिसर्च मानी जाएगी। यानी इंटीग्रेटेड एजुकेशन की बात करें, इंटीग्रेटेड कोर्स की बात करें तो बीएड फोर इयर्स और एमएड को लेकर पाँच साल, यानी पाँच साल का इसमें एजुकेशन दी जाएगी। इसके बाद से आपका दूसरा इसी में पार्ट है नाथ पंथ, जो आपने लिखा होगा। नाथ पंथ को आप लोग बिल्कुल डिटेल में पढ़ लेंगे क्योंकि आपका नया नया आया है कोर्स, इसमें आपके क्वेश्चन बन सकते हैं। नाथ पंथ या नाथ संप्रदाय की बात करें तो इसके प्रवर्तक की बात करें तो मत्स्येंद्र नाथ थे। इसके प्रवर्तक कौन थे? मत्स्येंद्र नाथ। अगर हम इसके वास्तविक संस्थापक की बात करें तो गुरु गोविंद जी थे। उन्हीं के गुरु मत्स्येंद्र नाथ थे, जिनका नाम था विष्णु शर्मा उर्फ महेश। अगर पूछ लेगा कि मत्स्येंद्र नाथ का और कौन सा और भी कोई नाम है तो आपको पता होना चाहिए विष्णु शर्मा उर्फ महेश इनका नाम था। और ये किसके संस, किसके संस्थापक थे? ये प्रवर्तक थे आपके नाथ पंथ के। और इसके वास्तविक संस्थापक की बात करें तो गुरु गोरखनाथ जी थे। इसमें एक वर्ड आपका आया है हठ योग। हठ योग का अर्थ पूछ लेगा, इसका शाब्दिक अर्थ पूछ लेगा तो वो भी आपको पता होना चाहिए। हठ योग का अर्थ होता है बलपूर्वक ईश्वर से मिलन। हठ योग में आपको नारी निंदा की बात की गई है, ये आपको पता होना चाहिए। अगर हम हठ योग के प्रवर्तक की बात करें तो इनका नाम था चटपटी नाथ। क्या नाम था हठ योग के प्रवर्तक का नाम? चटपटी नाथ। इसमें हम देखते हैं हठ का क्या अर्थ है, ये आपको पता होना चाहिए। ह से आपका सूर्य होता है और ठ से आपका चंद्र होता है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। जैसे हठ योग में हमने क्या क्या चीज़ देखी, पहले हठ योग का शाब्दिक अर्थ बलपूर्वक ईश्वर से मिलन, दूसरा हठ योग में नारी निंदा की गई है, तीसरा आपके प्रवर्तक हठ योग के कौन है? चटपटी नाथ है, और चौथा आपका है कि हठ का अर्थ क्या है, यानी ह से आपका सूर्य होता है और ठ से आपका चंद्र होता है। ये भी क्वेश्चन बन जाता है, आपको पता होना चाहिए। इसके बाद से आपको पता होना चाहिए कि मित्र बंधु ने गोरखनाथ को हिंदी गद्य का प्रथम लेखक कहा है। किसने कहा है? मित्र बंधु ने गोरखनाथ को हिंदी गद्य का प्रथम लेखक कहा है। आपका क्वेश्चन बन सकता है कि गोरखनाथ को हिंदी गद्य का प्रथम लेखक किसने कहा, तो मित्र बंधु ने कहा है। ठीक है, इसके बाद से आपकी कोटेशन एक बहुत अच्छी है, वो भी कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है। जैसे नाथों की सबसे बड़ी कमजोरी उनका रूखापन तथा गृहस्थ के प्रति अनादर है। ये किसने लिखा है? हजारी प्रसाद द्विवेदी द्विवेदी जी ने। आपको पता है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का ही आपने नाथ पंथ लिखा है, तो ये भी ये क्वेश्चन अगर आ जाती है तो आपको याद रखना है कि नाथों की सबसे बड़ी कमजोरी उनका रूखापन तथा गृहस्थ के प्रति अनादर है। इसके बाद से गुरु का नाम आया है बालनाथ। बालनाथ का नाम पूछ सकते हैं कि उसका और भी कोई नाम है, तो आपको पता होना चाहिए जालंधर नाथ। बालनाथ का क्या नाम है? जालंधर नाथ। अगर हम नाथों की संख्या की बात करें तो ये संख्या पूछ सकते हैं कि नाथों की संख्या कितनी है, तो नाथों की संख्या है नौ। कितनी है? नौ। नाथों की संख्या है नौ। नाथों ने ब्राह्मणों की वर्णाश्रम व्यवस्था का विरोध किया है। इसमें आपको पता है कई वर्णों में विभाजित है। जैसे आपका मस्तिष्क जो है आपका ब्राह्मण से उपज है, फिर आपका हाथ से हम बात करें तो क्षत्रिय का उपज है, अगर हम पेट से बात करें तो वो हमारा वैश्य से, और पैर की बात करें तो शूद्र से इसका उपज माना जाता है। इसके बाद से अगर आपसे पूछ सकता है, ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि नाथ का अंत अर्थ क्या है। अगर हम ऋग्वेद में बात करें तो नाथ का अर्थ होता है सक्षम एवं समर्थ।
सक्षम एवं समर्थ। क्या याद रखना है? ऋग्वेद में आपका सक्षम एवं समर्थ नाथ का अर्थ माना गया है, जबकि अथर्ववेद में इसको रक्षक और शरणदाता के नाम से जाना जाता है। क्या माना जाता है? नाथ का अर्थ अथर्ववेद में आपको रक्षक और शरणदाता के नाम से जाना जाता है, जबकि आपका ऋग्वेद में सक्षम एवं समर्थ के नाम से जाना जाता है। इसके बाद से आपको ये भी पूछ सकते हैं कि नाथ पंथ के उपासक यानी वो किसके उपासक थे, तो वो आप बता सकते हैं कि शिव जी के उपासक थे। नाथ पंथ किसके उपासक थे? शिव जी के। फिर आपको ये भी पता होना चाहिए, नागार्जुन ने एक बात कही थी कि नागार्जुन ने कहा कि नाथ संप्रदाय और सिद्ध संप्रदाय दोनों में संबंध है। क्या है? दोनों में संबंध है। अगर पूछ सकते हैं कि नाथ संप्रदाय और सिद्ध संप्रदाय में संबंध तो है, पर इसमें अंतर क्या है, तो आपको पता होना चाहिए कि नाथ संप्रदाय स्त्रियों को, स्त्रियों का आदर नहीं करते थे, जबकि सिद्ध संप्रदाय स्त्रियों का आदर करते थे। ठीक है, ये इसमें अंतर है, मेन अंतर है। जबकि नागार्जुन ने कहा कि नाथ संप्रदाय और सिद्ध संप्रदाय दोनों में संबंध है, जबकि अगर इसका अंतर पूछा जाए तो नाथ संप्रदाय स्त्री का आदर करते, अनादर करते थे, जबकि सिद्ध संप्रदाय स्त्रियों का आदर करते थे। इसके बाद से ये आपने जब ये लेसन पढ़ा होगा, जब आपने ये नाथपंथ लिखा होगा, तो आपको एक वर्ड मिला होगा अलख निरंजन। अलख निरंजन का अर्थ पूछ सकते हैं। अलख निरंजन का अर्थ होता है समाधि। क्या अर्थ होता है? समाधि। अलख निरंजन का अर्थ होता है समाधि। इसके बाद से अगर पूछ सकते हैं कि नाथ संप्रदाय का केंद्रीय मठ कहाँ है, कौन सा, यानी कि सेंटर मठ कहाँ है, तो इसका है राजस्थान में जोधपुर में। ठीक है, नाथ संप्रदाय का केंद्रीय मठ कहाँ है? राजस्थान के जोधपुर में है। फिर आपको पूछ सकता है कि नाथपंथ के कितने सिद्धपीठ हैं, तो आपके 51 सिद्धपीठ हैं। नाथपंथ के कितने सिद्धपीठ हैं? 51, जबकि सिद्धों की संख्या आपकी 84 है। नाथपंथ के 51 सिद्धपीठ है, जबकि सिद्धों की संख्या 84 है। इसके बाद से बारह पंथी के, बारह पंथी के प्रवर्तक कौन है? वो आपके गोरखनाथ है। ये आपसे आपके नाथ पंथ से या नाथ संप्रदाय से संबंधित कुछ क्वेश्चन है, इसको ज़रूर याद कर लीजिएगा क्योंकि इसमें से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ठीक है, बारह, बारह पंथी के प्रवर्तक गोरखनाथ है, ये आप लोग ध्यान रखना है। इसके बाद से आपका reading reflection on the test में एक वर्ड और आया है, जैसे वर्थ एजुकेशन। वर्थ एजुकेशन पहले तो पता नहीं किसके द्वारा लिखा गया है, तो वो कृष्ण कुमार जी के द्वारा लिखा गया है। वर्थ एजुकेशन पूछ सकता है, व्हाट इज़ वर्थ एजुकेशन, ये भी आपको पता होना चाहिए। पहली बात तो इन्होंने क्या किया है, वर्थ एजुकेशन में पारंपरिक शिक्षा प्रणाली का विरोध किया है। उनका मेन उद्देश्य था कि शिक्षा की भूमिका के बारे में चर्चा और बहस को उकसाना। क्या इसका मेन उद्देश्य था? कि शिक्षा की भूमिका के बारे में चर्चा तथा बहस को उकसाना। अगर हम कृष्ण कुमार जी की बात करें तो कृष्ण कुमार जी एक बुद्धिजीवी, शिक्षाविद और समाजशास्त्री माने जाते थे। उन्होंने अपने बुक लिखी जिसको तीन भागों में डिवाइड किया, पहला भाग, दूसरा भाग और तीसरा भाग। पहला भाग में उन्होंने लिखा कि शिक्षा पर विचार, ऐतिहासिक और दार्शनिक विश्लेषण के फलस्वरूप शिक्षण को एक रोचक और तर्कपूर्ण बनाने की बात की है, न कि व्यावसायिक एवं परीक्षा केंद्रित हो।
ठीक है, पहला भाग आपका क्या है कि शिक्षा में विचार, ऐतिहासिक और दार्शनिक विश्लेषण के फलस्वरूप शिक्षण को एक रोचक और तर्कपूर्ण बनाने की बात की है, न कि व्यवसायिक या परीक्षा केंद्रित हो। यानी उनका मानना था कि एक व्यवसाय की तरह शिक्षा को ना दे या एग्जाम ओरिएंटेड ना रहे उनका, बल्कि एक रोचक होना चाहिए शिक्षा में, साथ साथ तर्कपूर्ण बनाने की बात भी कही गई थी। इसके बाद से दूसरा भाग है, उसमें इन्होंने कहा कि पाठ्यक्रम का पर चर्चा की जाए, यानी कि छात्रों के बौद्धिक और सांस्कृतिक परिदृश्य को ध्यान में रखकर उनके जीवन से, व्यवहार से संबंधित पाठ्यक्रम को ही रखा जाए। उनका दूसरा भाग क्या है, पाठ्यक्रम पर चर्चा की उन्होंने। उन्होंने कहा कि छात्रों के बौद्धिक सांस्कृतिक परिदृश्य को ध्यान में रखकर उनके जीवन से व्यवहार से संबंधित पाठ्यक्रम को ही रखा जाए। अगर हम तीसरी भाग की बात करें तो तीसरी भाग में उन्होंने द चैलेंज ऑफ टीचिंग की बात की। इसमें इन्होंने शिक्षकों के सामने आने वाली चुनौतियों की चर्चा की है। जैसे जितनी भी चुनौतियाँ आती हैं शिक्षकों के सामने, उसको उन्होंने तीसरे भाग में रखा है। इसमें उन्होंने कहा कि सीखने के अनुभव को बढ़ावा देने की बात भी इसमें तीसरे भाग में की गई है, जिसमें आपको टेक्नोलॉजी को इसमें ऐड कर दिया है। आपको पता है हम फोर्थ सेमेस्टर में भी देख रहे हैं कि एजुकेशन टेक्नोलॉजी हम लोग पढ़ते हैं, तो इसमें आपका टेक्नोलॉजी इसमें यूज़ कर दिया, जिसमें समय की बचत होती और बच्चा स्वयं की गति से सीख भी सकता है। ठीक है, इसमें एक चीज़ आप लोग और नोट कर लेंगे, जैसे उदार शिक्षा प्रणाली की बात भी कृष्ण कुमार जी ने की है, तो ये चीज़ें आपकी मेन मेन इसको याद कर लेंगे। ठीक है, वर्थ एजुकेशन क्या है, एक तो इन्होंने पारंपरिक शिक्षा प्रणाली का विरोध किया। इसका मेन उद्देश्य क्या था कि शिक्षा की भूमिका के बारे में चर्चा और बहस को उकसाना। साथ साथ कृष्ण कुमार जी की बात करें तो एक ये बुद्धिजीवी थे, शिक्षाविद थे और समाजशास्त्री माने जाते थे। इन्होंने अपनी बुक को तीन भागों में बांटा, पहला, दूसरा और तीसरा। पहले भाग में इन्होंने शिक्षा पर विचार और ऐतिहासिक दार्शनिक विश्लेषण के बात की, दूसरे में उन्होंने पाठ्यक्रम पर चर्चा की और तीसरा उन्होंने क्या किया, द चैलेंज ऑफ टीचिंग की बात की, जिसमें आपने पहले भाग में आपका जो बच्चे हैं शिक्षण को एक रोचक और तर्कपूर्ण बनाने की बात की, ना कि व्यावसायिक और परीक्षा केंद्रित, यानी कि उसको व्यवसाय की तरह नहीं ना और ना ही उसको एग्जाम ओरिएंटेड बनाने की बात की, बल्कि एक रोचक और तर्कपूर्ण बनाने की बात की। दूसरे में उन्होंने छात्रों के बौद्धिक और सांस्कृतिक परिदृश्य को ध्यान में रखकर उनके जीवन से व्यवहार को संबंधित करके पाठ्यक्रम की बात की। थर्ड में आपके शिक्षकों के सामने जितनी भी चुनौतियाँ आती हैं उनकी चर्चा की, ताकि सीखने के अनुभव को बढ़ावा दे सके। साथ साथ टेक्नोलॉजी की बात भी की, ताकि बच्चे का समय भी कम लगे और बच्चा अपनी स्वयं की गति से सीख सके। साथ साथ एक चीज़ और याद रखेंगे कि इन्होंने उदार शिक्षा प्रणाली की बात भी की। नेक्स्ट है आपका 108B, जो कि आपका micro teaching and lesson plan है। 108B आपका micro teaching और लेसन प्लान में आपको क्या क्या पढ़ना है। पहले तो आपको पता होना चाहिए micro teaching किसने दी, तो डी डब्ल्यू एल एन ने दी, और आपका भारत में बी के पासी ने। तो ये क्वेश्चन आपको देख लेना है। micro teaching में पाँच से दस स्टूडेंट होते हैं, पाँच से दस मिनट आपको टीचिंग करनी होती है और साथ साथ एक टाइम में एक ही स्किल को डेवलप किया जाता है। अगर हम micro teaching की फेजेस की बात करें तो सबसे पहले आप नॉलेज लेते हैं, उसका स्किल डेवलप होता है, उसके बाद से आप ट्रांसफ़र करते हैं, यानी कि ट्रांसमिट करते हैं।
या ये आपको ध्यान में रखना है, ये फिजिक्स पूछ लेता है। micro teaching का साइकिल भी याद रख लेंगे। सबसे पहले आपका प्लानिंग आता है, फिर टीचिंग आता है। टीचिंग में ही आपका टीचर ऑब्जर्व करता है, उसके बाद से फीडबैक मिलता है। फीडबैक के बाद से रीप्लानिंग, अगर फीडबैक आपका सही है तो आप उसको कंटिन्यू करेंगे। नेक्स्ट आप पढ़ेंगे, पढ़ाएंगे टॉपिक को, अदरवाइज आपको रीप्लानिंग करनी होगी, फिर री टीचिंग एंड री फीडबैक। तो ये आपका पूरा सूक्ष्म शिक्षण 36 मिनट का होता है। जो आपकी प्लानिंग है वो आप घर से करके आते तो उसमें मिनट नहीं काउंट होता है। जब आप टीचिंग करते हो वो छः मिनट की होती है। फीडबैक मिलता है वो छः मिनट का होता है। अगर गलत फीडबैक मिलता है यानी आपका लेसन प्लान सही नहीं है तो आप फिर से रीप्लानिंग करते हैं तो वो बारह मिनट की हो जाती है। उसके से टीचिंग करते हैं तो छः मिनट की और फीडबैक देंगे तो छः मिनट की। टोटल आपका थर्टी सिक्स मिनट का ये साइकिल हो जाता है। तो इसे भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। micro teaching मैंने बहुत अच्छी तरह पढ़ाया हुआ है, आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और एंड स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, ये आपको मिल जाएगा। इसके बाद से हम लेसन प्लान की बात करें तो लेसन प्लान आपको पता है कि ब्लूम टेक्सोनॉमी के उद्देश्य के पे निर्धारित होता है, जबकि हमारा लेसन प्लान आपका हर्बर्ट के अनुसार लिखा जाता है। आपका हर्बर्ट के अनुसार लेसन प्लान लिखा जाता है, जबकि उद्देश्य किस पे निर्धारित होता है, ब्लूम टेक्सोनॉमी पे। अगर अगर हम इस समय की बात करें तो हम लोग किसके मूल्यांकन के अनुसार यानी कि ब्लूम टेक्सोनॉमी के मूल्यांकन के अनुसार हम लोग लेसन प्लान बनाते हैं। लेसन प्लान में आपका फॉर्मेट पूछ सकते हैं किसके बाद क्या आया है, यानी पहले आपका आता है महाविद्यालय का नाम, उसके बाद से छात्र अध्यापक का नाम, फिर आप लोग बॉक्स बनाते हैं जिसमें आपका कक्षा, सब्जेक्ट, विषय मतलब यानी उसका सब सब्जेक्ट, फिर उसके बाद से कालांश, अवधि, ये सब लोग लिखते हैं, आप आपका फॉर्मेट बनाते हैं। उसके बाद से आप प्रकरण लिखते हैं, प्रकरण अभी आप मेंशन नहीं करते हैं जब तक आप प्रस्तावना के प्रश्न नहीं पूछ लेते। इसके बाद से आपका आता है सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य की बात करें तो सामान्य उद्देश्य आपका सब्जेक्ट ओरिएंटेड होता है, यानी जो आपका सब्जेक्ट है उससे संबंधित आपके सामान्य उद्देश्य बनाए जाते हैं। तीन से चार आप लोग पॉइंट लिखेंगे। उसके बाद से आपका आता है विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्य आपका टॉपिक से रिलेटेड होता है, यानी जो आपने टॉपिक लिया है, जो आपका प्रकरण है, उससे संबंधित आपका विषय विशिष्ट उद्देश्य होता है। विशिष्ट उद्देश्य में आपका ज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक ऐड होता है। इसको आप लोग लिखते हैं, जिसमें आप जैसे कि आपका होता है, आपका प्रकरण है पत्थर, तो पत्थर के बारे में आप जानकारी दे सकेंगे, ऐसा आप विशिष्ट में लिखेंगे। जबकि सामान्य में आप सामाजिक अध्ययन के अंतर्गत जितनी भी चीज़ें हैं उसको हम मेंशन करते हैं। इसके बाद से आपका आता है आपका सहायक सामग्री। सहायक सामग्री में आपका डस्टर और चौक नहीं आता है, ये आपको दिखना है कि डस्टर और चौक इसमें मेंशन नहीं होता है। इसमें आपका चार्ट, ग्लोब, आपका फ्लैश कार्ड, आपका ये सब मॉडल्स, आपके चार्ट, ये सब चीज़ें ऐड होती हैं। ठीक है, आप इसको ध्यान में रखेंगे। कई बार आप लोग का लिख लेते हैं आप लोग चाक, चौक, डस्टर, वो नहीं होता है, ये आपका सहायक सामग्री में ऐड नहीं होता है। इसके बाद से आपका पूर्व ज्ञान संबंधित आप लिखते हैं कि पूर्व ज्ञान क्या है, यानी बच्चों को इसके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी है।
इसके बाद से आपका आता है प्रस्तावना के प्रश्न। प्रस्तावना के प्रश्न में आपका जिगजैग क्वेश्चन होता है, यानी आपका जो क्वेश्चन पूछा है उसका जो आंसर मिला है उसी आंसर से आपका दूसरा क्वेश्चन पुटअप होगा, यानी आपका जिगजैग क्वेश्चन बनेगा। इसमें तीन से चार क्वेश्चन बनते हैं। लास्ट में क्वेश्चन का आंसर बच्चे नहीं दे पाते हैं तो वही समस्यात्मक क्वेश्चन बन जाता है। वो इसी क्वेश्चन को लेकर हम प्रकरण को लिखते हैं, यानी वो हमारा जो समस्यात्मक है, जो हमारा प्रकरण निकल गया है, जो हमें पढ़ाना है, उसी को हमारा उद्देश्य कथन बना लेते हैं। उसी उद्देश्य कथन में हम लिखते हैं कि आज हम इसके बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। इसके बाद से हम प्रेजेंटेशन करते हैं, यानी कि प्रस्तुतिकरण करते हैं, जिसमें हमारा सीरियल नंबर तीन चार होगा, यानी शिक्षण बिंदु आपके तीन से चार होंगे। इसी से संबंधित आपकी व्याख्या होगी जो हम छात्र अध्यापक क्रिया द्वारा करते हैं। फिर हमारा आता है छात्र क्रिया। छात्र क्रिया में बच्चा ध्यानपूर्वक सुन रहा है, अगर हम क्वेश्चन कर रहे हैं तो बच्चा प्रश्न का आंसर दे रहा है, यानी कि प्रश्नीकरण विधि हो रही है। फिर हमारा श्यामपट्ट में जो मेन मेन पॉइंट होता है हम उसको लिखते हैं, यानी आपका शिक्षण बिंदु, छात्र अध्यापक क्रिया, छात्र क्रिया और फिर आपके प्रविधि और लास्ट में आपका श्यामपट्ट कार्य आता है। ये आपके तीन से चार पॉइंट होने के बाद से आप बोध के प्रश्न पूछते हैं जो कि आपके प्रश्नीकरण विधि में आती है। इसके बाद से आप तीन से चार पॉइंट करने के बाद आपका आता है मूल्यांकन के प्रश्न, जो क्या आपका पुनरावृत्ति के प्रश्न भी कहते हैं। इसमें आप तीन से चार क्वेश्चन देते हैं और लास्ट में आप दो तीन क्वेश्चन गृह कार्य में देते हैं। लास्ट में आपका पर्यवेक्षण का हस्ताक्षर होता है, तो ये आपका कंप्लीट होता है लेसन प्लान। तो ये फॉर्मेट आपको याद रखना है कि किसके बाद कौन सा आएगा, ठीक है। तो ये तो था आपका micro teaching और लेसन प्लान। लेसन प्लान का आदर्श पाठ्य योजना नाम से मेरा है लिंक, उसको आप देख लेंगे, वो भी बहुत अच्छी तरह पढ़ाया हुआ है, उसको आप देख सकते हैं, आपको हेल्प मिलेगी। आप लोग बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, micro teaching और लेसन प्लान बिल्कुल अच्छी तरह लिखवाया हुआ है, पढ़ाया हुआ है, आप डिटेल में पढ़ाया है, उसको आप देख सकते हैं। इसके बाद से आपका आता है वन ज़ीरो एट सी, जो कि आपका अंडरस्टैंडिंग द सेल्फ है। अंडरस्टैंडिंग सेल्फ में आप क्या लिखते हैं, यानी कि स्वयं को समझना में आपका योगा और कविता इंक्लूडेड है। योगा में आपको पता है कि योगा आपका महर्षि पतंजलि द्वारा दिया गया है। योगा में आपका अष्टांग मांग की बात की है, जिसमें आपका यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारण, ध्यान, धारणा और समाधि आ जाता है। ये आठ चीज़ें आपको याद रखनी है। कौन कौन सा है? यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि। तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद से आपको योगा से संबंधित जितने भी योगाएं हैं, यानी कि आप जैसे सूर्य नमस्कार है, कपाल भाती है, तो ये सब चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए। साथ साथ आपको ये भी पता है इसके पोस्चर कैसे हैं, यानी आपका आसन कैसा है, ये भी कभी बोले थे आसन करके दिखाइए, तो ये भी आपको पता है क्योंकि आपने उसमें मेंशन किया हुआ है तो आपको पूछ सकते हैं। साथ साथ में आपका कविता है, तो कविता आपने सेल्फ रिटर्न पोएम लिखी हुई है, आपने खुद से लिखी है, तो पोएम आपको याद होनी चाहिए। पोएम अपने जीवन से संबंधित कोई विशेष घटना का उल्लेख भी आप करते हैं तो वो भी आपको ध्यान रखना चाहिए। साथ साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि अभी कविता जो आपने लिखी है किससे मोटिवेटेड होकर लिखी है। साथ एक का भावार्थ भी आपको पता होना चाहिए। कई बार आप लोग कविता नहीं याद है तो भावार्थ पूछ लेते हैं, तो भावार्थ भी आपको याद रखना चाहिए। वैसे आपने खुद लिखा है तो आपको याद रहेगा, ठीक है। ये तो था सम, स्वयं से समझना में। इसके बाद से आपका 108D में आपका शिक्षा मैं नाटक कला एवं संगीत, जिसमें आपका नाटक है और शैक्षिक भ्रमण है।
नाटक, आपने जो भी नाटक किया होगा उसमें आप कौन से पात्र बने हैं, ये क्वेश्चन पूछ सकता है। तो ये क्वेश्चन आप देख लेंगे कि आप कौन से पात्र बने और कितने पात्र हैं, इसको भी ध्यान में रखना है। यानी आपको एक तरह से ब्रीफ समझ में आना चाहिए कि आपने क्या लिखा है। इसके बाद से अगर हम शैक्षिक भ्रमण की बात करें तो इसमें दो क्वेश्चन बनते हैं। एक तो भ्रमण और शैक्षिक भ्रमण में क्या अंतर है, यानी टूर और शैक्षिक टूर में क्या अंतर है। तो भ्रमण क्या होता है, यानी हम कहीं भी भ्रमण करते हैं, चाहे मेला में जाएं, चाहे अपने पेरेंट्स के जाएं, फैमिली के साथ जाएं, तो वो आप भ्रमण कर रहे हैं या टूर कर रहे हैं। अगर हम शैक्षिक भ्रमण की बात करें तो शैक्षिक भ्रमण में सिर्फ एक ही मोटिव होता है कि हम आपको लर्निंग करा सकें, यानी हम शिक्षा से संबंधित कार्य में लर्निंग करा सकें। तो ये भी अंतर आपको पूछ सकता है। शैक्षिक भ्रमण आप कहाँ गए थे ये भी पूछ सकता है, आप कहाँ कहाँ गए थे, कौन कौन सी चीज़ें आपने देखी, तो ये भी चीज़ें, क्या चीज़ें वहाँ की फेमस है, ये भी पूछ सकता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। ये तो था आपका मोटा मोटा, आप इसको देख लीजिएगा, एक बार अपनी फाइल्स को ज़रूर देख लीजिएगा। प्लस आप लोग अपना कोड नंबर याद रख लीजिएगा कि कौन कौन सा कोड है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। जैसे 106 का कोड, उसका पेपर का नाम क्या है, पेपर का नाम और कोड दोनों याद रखना है। वन असाइनमेंट के पेपर आपके पता है ना, 106, 107 और 109 है, जिसमें ए और बी है। 107, 106 क्या है आपका, लीडरशिप वाला है, मैनेजमेंट लीडरशिप। दूसरा आपका 107 असेसमेंट और टीचिंग एंड लर्निंग है। 109 आपका इंक्लूसिव एजुकेशन और 109 ये ए था, और बी की बात करें तो वो आपका करियर एंड गाइडेंस है। तो ये भी आपको याद रखना है। इसमें आपका एक चीज़ मैं भूल गई हूँ, micro teaching में घटक आपके बहुत सारे बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी सूक्ष्म शिक्षण के घटक यानी कौशलों के भी, भी क्वेश्चन आता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। micro teaching में आपके घटक जैसे प्रस्तावना के प्रश्न के कौन कौन से घटक होते हैं, आपके व्याख्यान कौशल के कौन कौन से घटक होते हैं, ये आपको याद रखने हैं। कई बार पूछ लेगा कि श्यामपट्ट कौशल के घटक बताइए, तो आपको पता है श्यामपट्ट कौशल के घटक कौन कौन से होते हैं कि स्पष्ट लिखना, अक्षरों में गैपिंग होना, और साथ साथ जो भी आप शब्द लिख रहे हैं वो बिल्कुल स्पष्ट होना चाहिए और ऊपर छोटा या बड़ा शब्द नहीं लिखना है, दूर में जो पीछे बच्चे बैठे हैं उन्हें भी साफ दिखाई देना चाहिए। तो ये सब चीज़ें जो घटक हैं उसको भी आप याद रख लेंगे। इसके बाद से आपका योग दर्शन जो है, योग शिक्षा, वो किसने दी, अरविंदो घोष ने, ये भी आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, कई चीज़ें ऐसी हैं जो आपको पूछ सकता है, वो आपको याद होना चाहिए। सबसे पहले तो अपनी फाइल्स को एक बार देख लीजिएगा ध्यान से, जो मेन मेन चीज़ें मैंने बता दी है उसको थोड़ा सा ज़्यादा रिवाइज़ कर लीजिएगा, पर अपनी बुक को, अपनी जो फाइल में लिखा है उसको ज़रूर पढ़िएगा। इसके बाद से आपका थर्ड सेमेस्टर की बात करें तो थर्ड सेमेस्टर का आपका पूरा पूरा का पूरा प्लेलिस्ट बना हुआ है, चाहे वो क्वेश्चन हो चाहे वो थ्योरी पार्ट हो, वो आपका पूरा मिल जाएगा। प्लस आपको आंसर की भी मिल जाएगा। आप आंसर की बाय रेणु त्रिपाठी देखेंगे तो आपको हर एक सब्जेक्ट का, हर एक पेडागॉजी का आंसर की मिल जाएगा, वो भी आपको हेल्प करेगा कि कैसे पेडागॉजी में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप इसके साथ साथ थर्ड सेमेस्टर की भी तैयारी कीजिए, क्योंकि थर्ड सेमेस्टर का पेपर भी हो जा हो सकता है। थर्ड सेमेस्टर के मैं बारे में बताऊं तो आप लोग का पूरा प्लेलिस्ट बना हुआ है, तो इसे आप देख सकते हैं और साथ साथ अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करेंगे ताकि उन्हें भी हेल्प मिल सके। अगर मेरा प्रयास अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट ज़रूर कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद।